Guys and welcome to this video और इस वीडियो में मैं बात करूंगा UNDERSTEER और OVERSTEER की ADJUSTMENTS के बारे में। इसके ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बना रखी है कि UNDERSTEER और OVERSTEER क्या होता है, मैंने लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। और इतनी डिटेल्ड वीडियो मुझे अभी तक YouTube पे नहीं मिली है और आपको इस वीडियो में पूरा पता लगेगा ADJUSTMENTS के बारे में और वो कैसे इफेक्ट करती है आपकी गाड़ी पे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। स्क्रीन पे देख सकते हैं कि एक चार्ट है जिसमें लोकेशन, एडजस्टमेंट और UNDERSTEER और OVERSTEER पे कैसे इफेक्ट करता है वो बना हुआ है। सबसे पहले हम देखेंगे फ्रंट camber के बारे में। फ्रंट camber के एडजस्टमेंट OVERSTEER और UNDERSTEER की कंडीशन में सबसे पहले हम देखते हैं UNDERSTEER कंडीशन, जो कि फ्रंट व्हील ड्राइव और ऑल व्हील ड्राइव कार्स में ज़्यादा होता है। तो यहाँ पे लेस नेगेटिव camber की एडजस्टमेंट करी जाती है ताकि जब गाड़ी स्किड हो रही हो तो जो टायर है वो जीरो camber की तरफ टेंड करे और ज़्यादा कॉन्टैक्ट पैच जो है वो टायर और रोड के बीच बना रहे। और जब रियर camber की बारी की एडजस्टमेंट आए तो अब हम देखेंगे कि यहाँ पे हम जो OVERSTEER कंडीशन है यहाँ पे हम लेस नेगेटिव camber करेंगे और UNDERSTEER कंडीशन में हम मोर नेगेटिव camber करेंगे। तो नेगेटिव camber इंक्रीज करने से हमारी गाड़ी जब साइडवेज स्किड कर रही होगी रियर व्हील ड्राइव की कंडीशन में, तो जो कॉन्टैक्ट पैच है आपके टायर और रोड के बीच का वो ऑप्टिमल कंडीशन पे रहेगा और आपकी गाड़ी जो है वो स्लिप होने से बच सकती है। इसके बाद हम देखेंगे फ्रंट टो के बारे में। फ्रंट टो जो है वो OVERSTEER की कंडीशन में हम रखेंगे आउट या फिर नेगेटिव, आउटवर्ड्स को रखेंगे ताकि जब अगर गाड़ी स्किड हो रही हो रियर व्हील ड्राइव की कंडीशन में तो जो टो है वो इनवर्ड्स को टेंड करे और UNDERSTEER की कंडीशन में वो इन को रखेंगे ताकि जब गाड़ी आगे से स्किड कर रही हो तो वो बाहर को हो और जो टायर है वो और steering में आपको ऑप्टिमम रिस्पॉन्स मिले दोनों कंडीशंस में ही। और आपका रियर टो है जो वो कि थोड़ा सा अलग तरीके से मेजर होता है, दोनों टायर्स का एक साथ पैरेलल लेके हम देखते हैं या इनवर्ड्स या आउटवर्ड्स होता है। तो आउट OVERSTEER कंडीशन में वो जो है वो इन, इन होता है यानी पॉजिटिव, और UNDERSTEER कंडीशन में वो आउट या नेगेटिव होता है, ताकि जब गाड़ी साइडवेज DRIFT करती है मोस्टली रियर व्हील ड्राइव्स में तो वहां पे हमें ये जो है ये जीरो कंडीशन में आएगा अगर हमने इसको इन रखा होगा, जैसे कि आप इस फोटो में भी देख सकते हैं। अब हम देखते हैं फ्रंट टायर प्रेशर के बारे में। अगर आपकी गाड़ी के फ्रंट टायर में OVERSTEER आपकी गाड़ी अगर हो रही है तो आप फ्रंट टायर्स में अपना गाड़ी का प्रेशर जो है वो इंक्रीज कीजिए और अगर आपकी गाड़ी UNDERSTEER हो रही है तो डिक्रीज करिए। तो UNDERSTEER अगर आपकी गाड़ी हो रही है तो डिक्रीज करने से ऐसा होगा कि जो कॉन्टैक्ट पैच है आपकी गाड़ी के टायर और रोड के बीच में वो ज़्यादा बना रहेगा और आपकी गाड़ी जो है वो फ्लोट कम करेगी रोड के ऊपर, जिसकी वजह से आपको हैंडलिंग में ज़्यादा आसानी रहेगी। और रियर टायर प्रेशर में अगर आपकी गाड़ी OVERSTEER हो रही है, OVERSTEER मोस्टली जो आपकी रियर व्हील ड्राइव कार्स होती हैं तो इसलिए वहाँ पे प्रेशर डिक्रीज करिए और अगर UNDERSTEER हो रही है तो आगे के टायरों में प्रेशर इंक्रीज करिए। अगर आपकी rear wheel drive cars mostly है तो डिक्रीज करने से ऐसा होगा कि आपकी गाड़ी पे जो वेट है वो अच्छे से आपके टायर्स जो हैं वो रोड पे ट्रांसफ़र करेंगे और जो ग्रिप जो है वो रोड के साथ वो मेंटेन करके चलेंगे और वो साइड वॉल पे भी इफेक्ट नहीं होगा इतना आपके रोड का। अब हम देखते हैं फ्रंट टायर विड्थ के बारे में। अगर आपकी गाड़ी OVERSTEER हो रही है तो आप वाइडर टायर्स रखिए आगे के टायर्स में, और अगर आपकी UNDERSTEER हो रही है तो नैरोअर टायर रखिए। मतलब आपकी गाड़ी मुड़ नहीं रही है तो इसका मतलब आपकी गाड़ी में ज़्यादा चौड़े टायर लग रखे हैं आगे, जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं जो आपकी टायर विड्थ है उसको आप नैरो कीजिए, थोड़े पतले टायर्स आप गाड़ी में डाल सकते हैं। हो सकता है आपने गाड़ी कस्टम कराई हो या चेंज कराई हो तो उसकी वजह से आपको UNDERSTEER की प्रॉब्लम आ रही हो। और रियर टायर विड्थ में आप देखेंगे कि जो UNDERSTEER कंडीशन में आप वाइडर टायर्स डलवाइए और OVERSTEER कंडीशन में आप नैरो टायर डलवाइए। नैरो टायर डलवाने से ऐसा होगा कि आपकी हैंडलिंग अच्छी रहेगी आगे से और वाइडर टायर्स की वजह से आपको रियर में ग्रिप ज़्यादा मिलेगी, इसकी वजह से आपकी गाड़ी जो है वो UNDERSTEER कम होगी इस कंडीशन में। तो जैसे कि इस वीडियो में हम इस फोटो में देख सकते हैं कि आपकी जो टायर विड्थ है और आपका जो टायर साइज है वो कैसे डिपेंड करता है। अब हम बात करेंगे फ्रंट CASTER एंगल की। CASTER एंगल वो होता है जो आपके सस्पेंशन और वर्टिकल एक्सिस के बीच का एंगल होता है आपके टायर का। तो जो OVERSTEER कंडीशन है उसमें आप उसको मोर पॉजिटिव यानी लीनिंग फॉरवर्ड रखिए, या फिर अगर आपकी गाड़ी UNDERSTEER हो रही है तो उसको लेस पॉजिटिव करिए, मतलब सेंटर की तरफ आप लेके आइए ताकि जो वो है वो अलाइनमेंट वर्टिकल जैसी आए और आपको अच्छा रिस्पॉन्स मिले, जो होल गाड़ी का वेट है वो टायर्स पे आए। अब हम देखते हैं spring rate. Front spring rate जो सॉफ्टर स्प्रिंग्स हैं, अगर आपकी गाड़ी OVERSTEER हो रही है तो सॉफ्टर स्प्रिंग्स रखिए और अगर UNDERSTEER हो रही है तो फर्मर रखिए ताकि आपकी गाड़ी जो है वो आगे को डाइव ना करे जब आप अचानक से ब्रेक या एक्सेलरेटर दें गाड़ी में। तो ये स्प्रिंग रेट मॉडुलेट करके आप एडजस्ट कर सकते हैं गाड़ी को, थोड़ा सॉफ्टर साइड या फर्मर साइड OVERSTEER और UNDERSTEER कंडीशंस के हिसाब से। और अब रियर स्प्रिंग रेट की अगर हम बात करें तो OVERSTEER कंडीशन में हमें जो आपका स्प्रिंग रेट है उसको फर्म करना है, यानी थोड़ा टाइट करना है, और अगर आपका UNDERSTEER गाड़ी हो रही है तो हम उसको सॉफ्टर साइड लेके जाएंगे हल्का सा, ताकि गाड़ी जो है वो थोड़ा बाउंस ले सके और गाड़ी थोड़ा अच्छे से बिहेव करे रोड पे और अच्छे से हम गाड़ी को मैनूवर कर सकते हैं या फिर आप उसमें कंट्रोल ले सकते हैं steering के दौरान। अब हम बात करते हैं फ्रंट डैम्पर रेट की। तो OVERSTEER अगर आपकी गाड़ी कर रही है तो हम जाएँगे सॉफ्टर डैम्पर रेट की तरफ, और अगर आपकी गाड़ी UNDERSTEER कर रही है तो हम फर्मर डैम्पर रेट की तरफ जाएँगे, ताकि अगर आपकी गाड़ी जब कॉर्नर कर रही है तो वो ज़्यादा डैम्प ना करे और ज़्यादा झुके ना और रोल ज़्यादा बॉडी ना ले, रोल बिल्कुल मिनिमम रहे, जिसकी वजह से हम फर्मर जो डैम्पर्स है उसकी डैम्पर रेट को फर्म रखेंगे या फिर स्ट्रॉन्गर साइड पे रखेंगे, ताकि वो इजीली सारे जो आपके शॉक्स हैं उसको एब्जॉर्ब ना करे। और इसके बाद हम देखेंगे जो आपका रियर डैम्पर रेट के बारे में भी हम बात करेंगे। फ्रंट में एक और चीज़ है कि जो आपका OVERSTEER में हम फर्मर तभी रखते हैं ताकि जो सस्पेंशन है आपका इजीली जो है लोड ले सके और स्टिफ रख सके आपके जो सस्पेंशन है उसको। और अब हम बात करेंगे फ्रंट sway bar dia के बारे में। sway bar जो होती हैं जो आपकी गाड़ी का पिच मोमेंट है उसको कंटेन करती हैं। तो अगर आपकी गाड़ी OVERSTEER हो रही है तो ये स्मॉलर साइड पे अगर आप रखेंगे तो सही रहेगा, और अगर आपकी गाड़ी UNDERSTEER हो रही है तो हम इसका जो डायामीटर है वो थोड़ा लार्ज करेंगे ताकि वो ज़्यादा डैम्प जो है ले सके। क्योंकि UNDERSTEERCARS में आपने देखा होगा या मैंने दूसरी वीडियो में बताया, जब आप ब्रेक मारते हैं तो वेट ट्रांसफ़र होता है, उसको वापिस होल्ड करने के लिए आपकी गाड़ी में अगर उसका डाया ज़्यादा होगा तो बहुत सही रहेगा। और अब हम लास्ट में बात करेंगे सेंटर ऑफ ग्रेविटी के बारे में। जितनी गाड़ी की सेंटर ऑफ ग्रेविटी ऊपर रहेगी उतना ही गाड़ी ज़्यादा रोल करेगी। तो अगर आपकी गाड़ी OVERSTEER हो रही है तो आप सेंटर ऑफ ग्रेविटी को रियर वर्ड शिफ्ट कर सकते हैं, और अगर आपकी गाड़ी UNDERSTEER हो रही है तो उसको फॉरवर्ड शिफ्ट कर सकते हैं, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी इजीली हैंडल हो सकती है। और अगर आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you very much.